हाँ नमस्कार साथियों आज हम बिये पर्थमवर्ष के लिए टोपिक लेकर आये हैं गांधी के राजनीतिक विचार इससे पहले के वीडियो में हमने आपसे ये विमर्ष किया है कि गांधी का व्यक्तित्तो और चिंतन बहु आयामी है कमोबेश जीवन के हर छेत्र में गांधी के सुझाव है विचार है चूंकि हम राजनीति विज्ञान के विध्यार्थी है इसलिए हम से उमीद की जाती है कि गांधी के राजनीतिक दर्सन पर हम अपनी समझ रखें पकड़ रखें और परिक्षा में भी यहां से सवाल पूछ से जाने की अधिक संभावना है इसलिए आज हम बात कर रहे हैं गांधी के राजनीतिक विचार की तो गांधी के राजनीतिक विचारों को हम कुछ खंडों में विभाजित करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं कि राज्जी के संबंद में गांधी के क्या विचार थे राज्जी को लेकर अलग-अलग थेरीज पॉलिटिकल साइंस में रही है उदारवाद का अपना विचार है, मार्कस्वाद का अपना विचार है, समाजवाद अपने एंगल से राज्जी को परिभासित करता है जहां तक गांधी की बात है तो गांधी ने राज्जी की दो व्याख्याएं की है पहली जो व्याख्या है वो उन्होंने एक आदर्स के रूप में की है जिसे वो हासिल करना चाहते थे वो ये मानते हैं की राज्ज एक अनावशक बुराई है यानि की वो राज्जी की जरूरत ही नहीं समझते थे अनावशक बुराई का सब्द इसलिए इस्तिमाल किया जा रहा है क्योंकि उदार्वाद राज्जी को एक आवशक बुराई समझता है वो दारवाद ये तो मानता है कि राजजे एक बुराई है, लेकिन वो ये मानता है कि इस बुराई कि हमें जरूरत है, हम इसके बिना रह नहीं सकते हैं, या हमारी व्यवस्ता चल नहीं सकती क्योंकि वो मानते हैं कि राज्य की वज़े से व्यक्ति के सौतंतरता का कहीं न कहीं हनन होता है लेकिन राज्य के अभाव में फिर अराजकता की इस्तिति आ जाएगी और फिर जो सौतंतरता या जो व्यक्ति के अधिकार हैं वो पूरे समाज में विश्टित नहीं हो पाएंगे तो वो एक मजबूरी के रूप में उदारवाद राज्य को स्विकार करता है लेकिन गांधी मानता है कि राज्य का होना कोई मजबूरी नहीं है बलकि ये तो गयर जरूरी है इसकी कोई जरूरत नहीं है गांधी मानते हैं कि राज्य एक संगठित हिंसा का प्रतीक है वो पुलिस के माध्यम से, जेल के माध्यम से, सेना के माध्यम से बलप्रियोग करता है वो हिंसा पेटिका है इसलिए उसका नहीं होना चाहिए वो नैतिक विकास में, व्यक्ती के नैतिक विकास में एक बादा है और वो मानता है कि व्यक्ति के आत्म निर्भर बनने में भी राज्य मुश्किल पैदा करता है इस प्रकार गांधी का जो राज्य संबंधी जो आदर्स सात्मक विचार है वो तो राज्य के अस्तित्तु को या राज्य की जरूरत को ही खारिज करता है लेकिन गांधी ने एक उपादर्स भी दिया है जिस तरह प्लेटो ने उपादर्स दिया एक आदर्स राज ये उपादर्स राज की बात की है उसी तरह का है कुछ हलंकि हूब भूत वैसा नहीं है क्योंकि प्लेटो और गांधी का अपना एक अंतर है प्लेटो विशेश रू एक अर्थसास्त्री भी थे, एक समाज सुधारक भी थे, एक संत भी थे, तो बहुत सी आयाम है गांधी के, मल्टी परपज थे गांधी, एक स्पेसिफिक जो छेत्र में उन्होंने काम नहीं किया है. तो जहां तक गांधी ने उपादर्स राजी की बात किये, जिसे वो अहिंसक राजी कहते हैं, यहां ये गांधी ये मानते हैं, कि जो राजी विहीन समाज है, वो उस इस्तिती में संभव है, जब व्यक्ति में जो हिंसक प्रवर्ती है, वो कायब हो जाए, वो समाप्त हो क्योंकि हमने सत्याग्रे के विचार में बताया था कि गांधी जी ये मानते हैं कि व्यक्ति मूलते तो अहिंसक ही है, मूलते नितिक है क्योंकि परमात्मा जब नितिक है तो उसकान से नितिक कैसे हो सकता है लेकिन भोतिक वाद के इस दोर में उसकी जो नैतिकता पर भोतिक वाद का परदा गिर गया है और वो अपने नैतिक पहचान को भूल गया है इसलिए वो किसी के साथ हिंसक व्यवार कर देता है किसी के साथ बैमानी कर देता है या किसी को अपने व्यवार से जो दुखी कर देता है तो गांधी ये मानते हैं कि वर्तमान समय में जो भोतिक वाद का प्रभाव है वो इतना गहरा है कि हम जो राज्य विहीन समाज के विचार को अभी संभव नहीं है हलांकि उनका अंतिम जो आदर से वो यही है तो एक साधन की रूप में वो अहिंसक राज्य को स्विकार करते हैं अंतिम रूप से तो उनका उद्देश से राज्य वहीन समाज तक ही पहुँचना है लेकिन वो मानते हैं कि एक बार अहिंसक राज्य होगा और अहिंसक राज्य का जो काम है वो व्यक्ति के नैतिक उत्थान में मदद करना है, उन पर इस्थतियों को पलब्ध कराना है, जो व्यक्ति के नैतिक विकास में सायक हों यहाँ राज्य बल का प्रियोग नहीं करेगा बलकि सत्या घ्रह के जरिये लोगों के व्यभार को बदलेगा उनके जो आदर्स कारिय सैली हैं उनको प्रेडित करेगा तो यहाँ वो डर से नहीं बलकि प्रेरना से आत्म भाव से व्यवस्था को चलाएगा और जब व्यक्ति धीरे धीरे अपने नैतिक रूप से विक्सित होते जाएंगे तो वो फिर राज्य के अपने आप समाप्त हो जाएगा और फिर वो पूर्ण आदर्स हासिल कर लेगा तिये राज्य के संबन में गांधी के विचार है और अलएंकि इसतरह की व्यभारिक्ता आजकल देखने को नहीं मिलती है राज्य कहीं न कहीं हिंसा के साहरे ही ठीके हुए है सडियंत्र के साहरे ही ठीके होए है और दमनात्मक कानूनों का विस्तिमाल करते हैं तो राजसमंदी विचार के बाद हम एक और विचार है राजनीतिक छेत्र में गांधी का जिनकी चर्चा लगबग हर दोर में होती है वो है राजनीती का आध्यात्मीकरण का विचार या धर्म और राजनीती के बीच क्या रिस्ता हो इसको लेकर गांधी का जो विचार है उस पर हम बात कर रहे हैं तो यहां धर्म से मतलब हिंदू, मुस्लिम या किसी पंत से नहीं है बलकि जो नेदिकता से है या कर्तव्य प्रायनता से है या अपने जो कर्तव्य को पूरा करने से है तो हर गांधी मानते हैं कि हर व्यवसाय का, हर छेत्र का अपना एक धर्म होता है जैसे सिक्सक का धर्म है वो अच्छे से बच्चों को पढ़ाए डॉक्टर का धर्म है कि वो मरीज के हित में जो काम करे या उसकी सेवा सुसुरुसा करे उसको बहतर जो टोनिक विटामिन देता कि वो ठीक हो जाए इसी तरह राजनेता का धर्म है कि वो जनता की सेवा करे निस्वार्थभाव से करे और उन समाज सेवा में समर्पित हो जाए तो राजनीतिक जो आध्यात्मी कर्ण का विचार है वो इसी बात पर बल देता है कि राजनीती सेवा का माध्यम है और राजनेताओं का काम जनता की सेवा करना होना चाहिए ये राजनीती का अध्यात्मिकर्ण है जब भी राजनीती में दल बदल होता है, भ्रष्टाचार होता है पद की लोलुपता के लिए राजनेताओं का सडियंत्र पूर्ण व्यभार होता है तब तब गांधी का जो राजनीती का अध्यात्मिकर्ण का विचार है ये प्रभावी हो जाता है और इसके सहरा लेकर विशलेशक सवाल उठाते हैं तो ये राजनीती का अध्यात्मिकर्ण की बात है इसमें तो धर्म और राजनीती का जो संबन्द है उस पे गांधी जी मानते हैं कि राजनीती और धर्म का जो रिष्टा है वो जरूरी है इसलिए गांधी कहते हैं कि धर्म विहीन राजनीती मृत्युजाल है तो हमने अब फिर आपको बता रहें कि यहां धरम का मतलब किसी पंत से नहीं है यहां धरम का मतलब है करतव प्रायनता और नेतिकता से है अगर किसी भी प्रोफेशन के साथ यह नहीं जुड़ेगा तो वो प्रोफेशन समाज कल्यान का माध्यम नहीं बनेगा वो छेत्र समाज कल्यान का माध्यम नहीं बनकर स्वार्थ की और जाएगा अगर चिकित्सक का धर्म सही नहीं होगा तो वो लोगों की किट्ने निकाल कर वेचना सुरू कर दे सिक्सक अपना धर्म खोदेगा तो वो क्लास्रूम की बज़ाए कोचिंग संस्थानों में पढ़ाएगा और वहाँ पैसे कमाएगा और जब राजनेता अपने धर्म से विमुक होगा तब वो राजनीती को व्यवसाय समझने लगेगा और चुनाओं में दारू बांटेगा स्वेटर बांटेगा कंबल बांटेगा और लोगों का वोट खरीदेगा और पांच करोड खर्च करके 15 करोड 25 करोड कमाएगा और सामुदाइक जो सेवाएं हैं और ठप हो जाएंगे प्रष्टाचार बढ़ जाएगा तो फिर राजनीती का जो धर्म है वो खत्म हो जाएगा तो राजनीती का अध्यात्मी कर्ण दरसल राजधर्म है एक तरहें का तो मैं समझता हूँ कि आप इस विचार को समझ पाएं होंगे दूसरा गांधी का संसद्य ववस्ता पर विचार है तो गांधी जी राजनीती में केंद्रिय करण के बिलकुल भी पक्सदर नहीं थे और वो राजनीती में ही नहीं आर्थिक छेत्र में भी केंद्रिय करण के बल दिया है आज जो हम देख रहे हैं खास तोर पे गांधी ने अपने दोर में जो ब्रिटीश व्यवस्था देखी थी तो वहाँ संसद बहुत पावरफुल है आज भी हम ब्रिटेन की संसद के बारे में कहते हैं कि वह डिलोंग का कथन है कि इस्त्री को पूरुस और पूरुस को इस्त्री बनाने के अलावा सब कुछ कर सकती है तो ब्रिटीश पार्लियमेंट इतनी पावरफुल है गांधी मानते थे कि ये संसद्य व्यवस्था है ये गलत है क्योंकि इसमें सकती का अधिकाधिक केंद्रिकर्ण हो जा रहा है और जहां सकती का अधिक केंद्रिकर्ण होता है फिर वहां जो मानुए विकास या नैतिक विकास ठीक से नहीं हो पाता है और जो दमन है वो बढ़ता है लोगों की आकांक साएं हैं आपेक साएं हैं वो किसी के रहमो करम पर टिक जाती है तो गांधी ने संसदी व्यवस्था का विरोध किया है और संसदी व्यवस्था ही नहीं है गांधी ने हर उस राजनीतिक सिष्टम का विरोध किया है 90 के दसक में नए पंचायती राज के दोर में वो लागू हुए आलंकि वो पहले भी लागू हो गया था 1969 में लेकिन उसकी व्यभारिक्ता में कुछ कठिनाई आ रही थी और ठिक से काम नहीं कर पा रहा था लेकिन जब समिधान में उनको जगह दी गई बाकायदा एक कानून बना पंचायती राज अधीनियम नगरी निकायों के लिए भी अलग अधीनियम बना और आज उसके देट काम भी हो रहा यह सब गांधी के ही जो आदर्स थे जिनको सविधान में जगह मिली है तो आलाएं की गांधी जिस तरहें का राजनीतिक जो व्यवस्ता चाहते थे वो आज भी नहीं है गांधी का यह मानना था कि जो सब्ता है वो अधिकाधिक गाउं में होनी चाहिए और उपर जब आप राष्टर के इस्तर पर जाते हैं नेशन के इस्तर पर जाते हैं और गांधी जी जो नीचे का जो चुनाव है खासतोर पर गाउं के अंदर वहां वैस्क मताधिकार की बात करते हैं सारभूमिक वैस्क मताधिकार उपर की जो सरकारे हैं वो प्रतिन इधियों के माध्यम से चुनने की बात कहते हैं तो एक तरह से जो ग्राम सवराज्य का जो विचार है उनका वो गांधी जी का एक राजनीतिक व्यवस्था का एक आदर्स है जो अहिंसक राज्य के हम बात कर रहे हैं अहिंसक राज्य जो गांधी का आदर्स राज्य है उसमें तो राज्य की जगह ही नहीं है तो वहाँ जो गांधी इस बात पर बल देते हैं कि गाओं में सभी लोग अपने एक मुख्या का चुनाओ करेंगे मुख्या के लोग है वो ब्लोक इस तर पे अपने मुख्या को चुनेंगे सबी गाओं के ब्लोक वाला है वो जिला इस्तर की जो सरकार है उसको चुनेंगे फिर वो राज्जी जिले के जो परमूख है वो राज्जी की सरकार को चुनेंगे राज्जी के परमूख है वो राष्ट्रे सरकार को चुनेंगे और जो पावर का जो पिरामिड है उसका जो आ तो उस पावर के जो circulation को है उसी को ही बदल देना चाहते है और ये विचार गांधी का भी गांधी का तो ही है रामनोर लोहिया है या जैप्रकास नारायन है ये जितने भी समाजवादी विचारक रहे हैं जो काफी विमर्स का हिस्सा रही है भारती राजनीती और चिंतन में त ज़्यादा उत्तरदाई बनाते हैं उसे तो ये गांधी जी की जो संसदी विवस्था और पंचायती राज का जो विकल्प है उसके रूप में बात कर रहे हैं क्योंकि गांधी संसद को बांज भी कहते हैं आपने ये सुना होगा और वो इसलिए कहते हैं कि वहां जो गाल ज़्यादा बजाते हैं और काम कम करते हैं वो उत्पादक संस्था नहीं है जैसे हम बंजर खेत में कोई पैदावार नहीं होती है उसी तरह गांधी का ये मानना है कि वहां कुछ होता नहीं है बलकि एक मतलब खर्चा है और एक सत्ता के केंद्रीकरण का वो प्रतीक है फि उन दुनिया के चुनिंदा उन लोगों में सुमार भी होते हैं जो दलिय व्यवस्था को नकारते हैं चाहे वो वासिंटन हो जो जो अमेरिका के राश्टर पती रहे हैं या मात्मा गांधी है या जैप्रकाश नारायण है या मानवेंदर नात्रोय है यह कुछ विचारक कि गांधी का कोई भी छेत्र में उनके विचार को अगर हमें समझना है तो हमें उनके दार्शनिक पक्स पर जाना होगा गांधी ने हमेशा सत्यो रहिंसा की बात की है और अपने विचारों को आध्यात्मिक्ता से जोड़ते है गांधी हर उस व्यवस्था के विरोधी है जो व्यक्ति के नैतिक विकास में बाधक बनती है या व्यक्ति के नैतिक पतन के लिए परिस्थितियां पैदा करती है तो गांधी का मानना है कि राजनीतिक दल है वो व्यक्ति के जो सोतंतर चिंतन है उसको प्रभावित करते हैं अभी व्यक्ति की आजादी पर प्रतिबंद लगाते हैं आपको पार्टी लाइन में ही बोलना पड़ेगा भले आप पार्टी के उस फैसले से सहमत नहीं हो और ये जरूरी भी नहीं है कि सभी व्यक्ति एक फैसले से सहमत भी हो क्योंकि कोई व्यक्ति मसीन नहीं है सत्य पर किसी का एकादिकार नहीं है सत्य हर आँख से बड़ा होता है तो गांधी का ये मानना है कि राजनीतिक दल दली अनुसासन के नाम पर कुछ लोगों के विचारों को सब लोगों का विचार बना कर समाज पर थोप देते हैं बले दूसरे लोगों का दल की भीतर उस विचार से सहमती ना हो लेकिन वो दबाव में उस विचार को मानते हैं तो इस रूप में गांधी दली विवस्था के समर्थक नहीं है फिर गांधी का एक विचार है कि वो विश्व बंधुत्तों में यकीन करते थे अपनी बुस्तक हिंद सवराज में उन्होंने एक सिधान दिया है सामुद्रिक तरंग का सिधान सामुद्रिक तरंग का मतलब समुदर में तरंग है या फिर आप गाउं में भी जो छोटे जलासे होते हैं उनमें भी आप देख सकते हैं जब आप बीच में पथर फेंकेंगे तो वहां से पहले एक मतलब गोलाकार उस पथर के चारों और एक लहर निकलेगी फिर उस लहर के आगे और लहर निकलेगी तो इस तरह से कई सर्किल के भीतर सर्किल बनते जाते हैं और वो थोड़ी देल बाद नष्ट हो जाते हैं तो गांधी ये मानते हैं कि ये जो पूरी दुनिया है वो इसी तरह से एक दूसरे से जुड़ी हुई है एक दूसरे के भीतर है यानि कि व्यक्ति है वो गाउं के भीतर है गाउं है वो जिले के भीतर है जिला है वो राज्जी के भीतर है राज्जी है वो राश्टर के भीतर है और राश्टर है वो दुनिया के भीतर है तो इसलिए एक व्यक्ति को हमेशा एक अपने गाउं की सेवा के लिए समर्पित रहना चाहिए एक गाउं को अपने जिले की सेवा के लिए समर्पित रहना चाहिए एक जिले को अपने राज्जी की सेवा के लिए समर्पित रहना चाहिए एक राज्जी को अपने राष्टर की सेवा के लिए समर्पित रहना चाहिए और एक राष्टर को पूरी दुनिया और मानोता के लिए समर्पित रहना चाहिए इसलिए गांधी का जो विस्व बंधुत्तु का विचार है वो बहुत इस्पष्ट है वो किसी भी तरहें के अंदराश्ट्रवाद में यकीन नहीं करते हैं वो हर तरहें के सद्भाव की बात करते हैं जाए समाज के भीतर हो या दुनिया के भीतर हो तो बेसिक रूप से यही गांधी के राजनितिक विचार है और मैं समझता हूँ कि आप इसे समझ पाएं होंगे फिर पिर आपकी कोई जानकारी होगी या कोई क्योरी होगी तो हम उसका समाधान क्लासरूम में करेंगे धन्यवाद